नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Nitya study point में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं Class-10th का हिंदी सब्जेक्ट हिंदी सब्जेक्ट का रिवीजन टेस्ट 2020-21 का। तो आज के वीडियो में हम आपको एक से पंद्रह तक के सारे क्वेश्चन के आंसर बता रहे हैं, तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें और वीडियो में बने रहें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला पॉइंट है हमारा, सूर सागर का सबसे चर्चित प्रसंग है। तो सूर सागर का सबसे प्रसिद्ध प्रसंग है भ्रमर गीत। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, परंपरा बनाम आधुनिकता पाठ के लेखक हैं। तो परंपरा बनाम आधुनिकता पाठ के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, नर्मदा का उद्गम स्थल है। तो नर्मदा का उद्गम स्थल है अमरकंटक। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, देवकी पुत्र में समास है। देवकी पुत्र में तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, अद्भुत रस का स्थायी भाव है। अद्भुत रस का स्थायी भाव है विस्मय। सेकंड नंबर क्वेश्चन है हमारा, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चतुर चितेरे कूर पंक्ति कवि द्वारा लिखित है, तो ये बिहारी द्वारा लिखित है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, आधुनिकता का विरोध करती है। आधुनिकता का विरोध संप्रदाय करती है। नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन हमारा, सुश्रुत संहिता में शल्यंत्रों की संख्या बताई गई है, तो 101 यंत्रों की संख्या बताई गई है। चौथा है क्वेश्चन हमारा, अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? तो अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, जिसके प्रति स्थायी भाव उत्पन्न हो तो वह कहलाता है, वह कहलाता है आलम्बन। नेक्स्ट है हमारा तीसरा नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए। पहला है हमारा, साधु से क्या नहीं पूछना चाहिए? तो साधु से जाति नहीं पूछनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारा, पंजाब केसरी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो पंजाब केसरी नाम से लाला लाजपत राय प्रसिद्ध हैं। थर्ड है हमारा, शल्य चिकित्सा के प्रवर्तक कौन है? तो शल्य चिकित्सा के प्रवर्तक सुश्रुत जी हैं। चौथा है हमारा, उपासना करने वाला क्या कहलाता है? उपासक। पांचवा है हमारा, रस के कितने अंग होते हैं? तो रस के चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। नेक्स्ट है चौथा नंबर क्वेश्चन हमारा, सही जोड़ी बनाकर लिखिए। विनय पत्रिका, विनय पत्रिका है तुलसीदास की। सेकंड है गेहूं और गुलाब, गेहूं और गुलाब है रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना। थर्ड है हमारा, लोक संस्कृति की स्मृति रेखा नर्मदा, ये है यात्रा वृत्तांत। चौथा है हमारा करुण रस, करुण रस है हमारा शोक। पांचवा है हमारा वक्रोक्ति, तो ये है हमारा अलंकार। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, सूरदास ने निर्गुण को, सूरदास ने निर्गुण की अपेक्षा सगुण को श्रेयकर क्यों माना है? अथवा में दिया है हमारा, बालक राम की कौन सी क्रियाओं से माताएं प्रसन्न होती हैं? तो इसका आंसर हम आपको बताते हैं। बालक राम कभी खेलने के लिए चंद्रमा को लेने का हट हट करते हैं, कभी अपनी परछाई रखकर डरने लगते हैं, कभी अपने हाथ से ताली बजाकर नाचने लगते हैं, कभी नाराज होते हैं। बालक राम की इन अनभावक क्रीड़ाओं को देखकर माताओं का हृदय आनंद से भर जाता है और वे प्रसन्न होती हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, पीताम्बरधारी श्री कृष्ण के सौंदर्य का संक्षिप्त वर्णन कीजिए अथवा बालक राम का मुख सौंदर्य क्या है? तो बालक राम के मुख सौंदर्य का महात्मा तुलसीदास जी ने बड़ा ही मनोहारी वर्णन किया है। कुरकली के समान श्वेत श्रेष्ठ स्थापित है। सर समय ओठों का नए पल्लवों की भांति खुलना, अनमोल मोतियों की माला जो श्यामल शरीर पर बालों के मध्य चमकती है, बिजली की भांति है। मुख पर लट लटकती हुई घुंघराली लटों एवं कपोलों पर हिलते हुए कुंडलों की शोभा अद्भुत है। धूल धूल धूमरित होने पर इतने सुंदर लगते हैं कि कामदेव की सेवा भी उनके सामने निरर्थक प्रतीत होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा सातवां, रीतिकाल के दो प्रमुख कवियों के नाम एवं उनकी दो रचनाओं के नाम लिखिए। तो रीतिकाल के दो कवि हैं हमारे, बिहारी और भूषण। बिहारी की रचना बिहारी सतसई और भूषण की रचना शिवराज भूषण। सेकंड रचना आप लोग याद कर लीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, गद्य की प्रमुख विधाएँ। आठवां क्वेश्चन है हमारा, समय शर्म भवेताद वाक्य कृष्ण ने किससे कहा अथवा भाषा की प्राप्ति किस प्रकार होती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में बताइए, देखते हैं कितने लोगों का आंसर सही होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, गद्य की प्रमुख विशेषताएँ बताइए और अथवा में दिया है कहानी और उपन्यास में कोई दो अंतर लिखिए। तो कहानी और उपन्यास में अंतर हम आपको बताते हैं। पहला है पॉइंट हमारा, यह जीवन की किसी एक घटना पर लिखी जाती है। उपन्यास यह संपूर्ण जीवन को लक्ष्य बनाकर लिखा जाता है। इसका आधार आकार छोटा होता है, इसका आकार बड़ा होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, माई की बगिया का वर्णन अपने शब्दों में करिए। और अथवा में दिया है सुश्रुत संहिता का संक्षिप्त परिचय लिखिए। तो माई की बगिया वाला हम आपको बताते हैं। नर्मदा के उस कुंड में थोड़ा सा ऊपर चलने पर माई की बगिया है। माई की बगिया पहाड़ी ढलान पर है, जैसे पहाड़ को पहाड़ को कसकर एक बग, एक बगीची बनाई गई है। एक जलधार भी यहाँ से प्रवाहित है। कुछ मंदिर भी यहाँ है। अब बगीची का बहुत सुव्यवस्थित रूप यहाँ नहीं है, किंतु नाम के आधार पर यह प्रकार हो है कि यह बगीची रही होगी। यही गुलाब यही गुलाब काबुली के फूल खिले हुए थे। इन फूलों से आँखों की दवा बनती है, जिससे लोगों की आँखों को आराम मिलता है। ये हमारा हो गया दसवें प्रश्न का उत्तर। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित वाक्यों को निर्देशानुसार परिवर्तित कीजिए। पहला है हमारा, मोहन राजगढ़ में रहता है।
सेकंड हमारा मीरा सुंदर है अथवा में दिया है, द्वंद्व समास की उदाहरण सहित परिभाषा लिखिए। तो द्वंद्व समास क्या है? जिस समास में दोनों पर, दोनों पद प्रधान होते हैं तथा उन पदों के बीच में और अव्यय का लोप हो, उसे द्वंद्व समास कहते हैं। एग्जाम्पल है इसका माता पिता भाई बहन। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा बारह नंबर, वक्रोक्ति अलंकार की उदाहरण सहित परिभाषा लिखिए अथवा रस की परिभाषा एवं उसके प्रकार लिखिए। तो हम आपको वक्रोक्ति अलंकार की परिभाषा बताते हैं, जहाँ वक्ता के कथन के अभिप्राय से श्रोता दूसरे अर्थ की कल्पना कर लेता है, वहाँ वक्रोक्ति अलंकार होता है। इसका एग्जाम्पल है, मैं सुकुमारी माघ वन जोगु तुम्हें उचित तय मैं कहूँ भोगू। दोस्तों, आज की वीडियो में हमने आपको एक से बारह तक के प्रश्न के उत्तर दे दिए हैं। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।